Hello everyone, good morning to all of you. This is Divya. आप सभी का स्वागत है prep n crack पे। और आज के सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कल तक का, सॉरी 13 अप्रैल है, ठीक है, कल तक का जो भी हमारा करंट अफेयर बन रहा है उसे हम डिस्कस करेंगे। इस सेशन के अंदर हम लोग इंडिया, राजस्थान और आपकी जस्ट अ मिनट, ठीक है, जो भी आपका करंट अफेयर बन रहा है उसे डिस्कस करेंगे ही। साथ में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को भी आज ऐड किया गया है जो आपके एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज थोड़ा सा टेक्निकल इशू था, इस वजह से हम लोग, अ, थोड़ा सा लेट हो गए हैं। सो प्लीज़ आप अपने दोस्तों के साथ क्लास को शेयर कर दें ताकि हम जल्दी से क्लास को शुरू कर पाएँ। Radhe Radhe, good morning, hello Aditya. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। ये बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। एक्चुअली आप लोगों को क्लास दिख नहीं हो, मतलब दिख नहीं रही होगी ना आज। एक्चुअली आज थोड़ा सा टेक्निकल इशू हो गया था, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है। बहुत सारे आज की डेट में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बने हैं जो आपके एग्जाम में आएंगे, ठीक है, एग्जाम में आने की जिनकी पूरी पूरी संभावना है। चलिए देखिएगा, एक बहुत ही अच्छे से ब्यूटीफुल कोट के साथ आज हम शुरू करेंगे। कोई भी लक्ष्य, कोई भी लक्ष्य बड़ा नहीं है, जीता वही है जो डरा नहीं है, ठीक है। अगर आपने कोई भी अपना लक्ष्य डिसाइड किया है या कुछ भी है, आप तब तक आपको ध्यान रखना है कि अगर आप लड़े ही नहीं, ठीक है, तो कोई फ़ायदा ही नहीं है। कोई भी लक्ष्य तब तक बड़ा नहीं है, जीता वही है जो डरा नहीं है, ठीक है। लक्ष्य कोई भी हो सकता है। अगर आपने ठान लिया है कि आपको ये लक्ष्य हासिल करना है तो फिर जीत आपकी निश्चित है। तो इसी वजह से जब भी आप, आप कोई गोल डिसाइड करते हैं या आपका कोई लक्ष्य है तो बस आप उसके लिए जी जान लगा दो, एक बार ही लगानी है, ठीक है। फिर जब आपको वो लक्ष्य हासिल हो जाएगा फिर आप चाहे आपको जो भी करना है आप करें, बट जब आपने कुछ डिसाइड किया है तो उसके पीछे अपना पूरा 100% दो, ठीक है। और अगर ऐसा करोगे तो डेफिनेटली जो जीत है वो आपकी निश्चित ही है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। नहीं नहीं, एक्चुअली मैं क्लास स्टार्ट करने वाली थी तो थोड़ा सा टेक्निकल इशू था, ठीक है। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। चलिए देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न बने हैं कल तक के करंट अफेयर से। ऑनलाइन गैम्बलिंग पर प्रतिबंध लगाने वाले विधेयक को मंजूरी किस राज्य ने दी है, ये आपको बताना है, ठीक है। देखिए यहाँ पे ना एक प्रश्न बना है जो काफी इंपॉर्टेंट है। ऑनलाइन गैम्बलिंग क्या होता है आपने देखा है क्या? जैसे कि आ, कई बार क्रिकेट होता है, जैसे कि अभी आईपीएल चल रहा है तो उसके ऊपर ना लोग ना सट्टा लगाते हैं। सट्टा लगा के एक तरीके से आप जुआ कह सकते हैं। तो ये कैसा होता है, ऑनलाइन होता है। तो इसके ऊपर ना किस राज्य ने आ, इसको बैन कर दिया है, तो ध्यान रखिएगा तमिलनाडु ने। तमिलनाडु ने ना एक ऐसा विधेयक पारित किया है जिसमें अब इसको बैन कर दिया गया है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छे से ध्यान रखिएगा कि ऑनलाइन गैम्बलिंग पर प्रतिबंध लगाने वाले विधेयक को मंजूरी किस राज्य ने दी है, तो ये है तमिलनाडु। किसने दी है? तमिलनाडु। समझ गए हैं ना कि ऑनलाइन गेमिंग की बात नहीं हो रही है, ये गेमिंग नहीं है, ये है गैम्बलिंग, कि जो भी आ, क्रिकेट है या कोई भी गेम हो रहा है जिसके ऊपर सट्टा लगाया जाता है जो इलीगल है। अगर कोई ऐसी चीज़ की जा रही है जिसमें आपका स्किल का इस्तेमाल हो रहा है, आपके टैलेंट का इस्तेमाल हो रहा है, वो इलीगल नहीं है, बट ये जो गैम्बलिंग है ये इलीगल है। डन। जल्दी से आप इसको शेयर कर दो, शेयर कर दीजिए। देखिएगा, तमिलनाडु के राज्यपाल आर एन रवि ने ऑनलाइन गैम्बलिंग पर प्रतिबंध लगाने से संबंधित विधेयक को अपनी मंजूरी दे दी है। ठीक है, हालांकि पहले ये जो इनके गवर्नर हैं इन्होंने इसको पुनर्विचार के लिए लौटाया था कि आप फिर से विचार कर लीजिए, परंतु जब फिर से इनके पास आया तो इन्होंने इस विधेयक को पारित कर दिया। ठीक है, हाल फिलहाल ध्यान रखिएगा कि ये विधेयक अब पारित हो गया है। चलिए उसके अलावा हम कुछ बातें जान लेते हैं कि तमिलनाडु में क्या कुछ खास हो रहा है। आरटीआई यानी कि राइट टू इंफॉर्मेशन जवाबदेही में सबसे खराब प्रदर्शन करने वाला है तमिलनाडु। तमिलनाडु सरकार ने फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी कार्यक्रम शुरू किया था। तमिलनाडु अपना जलवायु परिवर्तन मिशन शुरू करने वाला पहला राज्य है और कार्तिकेय दीपम रथ उत्सव जो है वो तमिलनाडु में मनाया जाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं तमिलनाडु को लेकर जो आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं। चलिए, किस राज्य में महंगाई राहत कैंप लगाए जाने की घोषणा की गई है? ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके आने वाले एग्जाम्स में छपने के पूरे पूरे चांसेस हैं, क्योंकि ऐसा करने वाला कोई और नहीं, हमारा राजस्थान है। कौन है? राजस्थान। राजस्थान के सीएम कौन है? अशोक गहलोत जी। उन्होंने ये एक तरीके से बात कही थी कि अभी जो आपका राजस्थान में क्या किया जाएगा कि राहत, महंगाई राहत कैंप लगाए जाएंगे। इसके बारे में ना कल मैंने आपको थोड़ा सा बताया भी था कि बहुत सारे, इन्होंने कहा था कि हम योजनाएं तो काफ़ी सारी लेकर आ रहे हैं, बट अभी भी बहुत सारी जनता या अभी भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन तक योजनाएं पहुंच ही नहीं पाती हैं या जिनको इसका लाभ ही नहीं मिलता है। अगर हम किसी के लिए योजना बना रहे हैं, अगर उसको लाभ ही नहीं मिले तो ये तो फिर सही नहीं है। इसी के लिए राज्य सरकार ने क्या किया है, अभी महंगाई राहत कैंप लगाएंगे जिसके अंदर पर्टिकुलर आपको 10 योजनाओं का लाभ दिया जाएगा। आप वहां पर जाके रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। अगर आपको उस योजना के बारे में नहीं पता तो जगह-जगह पे उसके कैंप लगाए जाएंगे, आप वहां पे जाइएगा, अपना रजिस्ट्रेशन करवाइएगा और उससे आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। गुड मॉर्निंग खमा गणी। चलिए जल्दी से शेयर कर दो इसको। इसके बारे में हम आज बहुत सारी बातें जानेंगे, मतलब राजस्थान के बारे में। देखिएगा, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बताया कि राज्य में 24 अप्रैल से जगह-जगह पे हजारों महंगाई राहत कैंप लगाए जाएंगे। इन कैंप में लोग रजिस्ट्रेशन करवाकर पाँच सौ रुपए में गैस सिलेंडर, जो कि हमने पहले भी बात करी थी, क्योंकि उसमें चार सौ दस और छह सौ दस रुपए की सब्सिडी दी जाएगी। जो उज्ज्वला योजना से कनेक्टेड है या जो बीपीएल फैमिली है उनको ये लाभ दिया जाएगा। उसके अलावा सौ यूनिट प्रति माह मुफ्त बिजली दी जाएगी और कृषि जो कृषि से रिलेटेड जो हमारे फार्मर्स हैं, किसान हैं, उनको दो हज़ार यूनिट फ्री बिजली दी जाएगी। साथ ही अन्नपूर्णा पैकेट योजना, चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना समेत दस योजनाओं का लाभ मिलेगा। और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, राजस्थान ही ऐसा पहला राज्य है जो राइट टू हेल्थ विधेयक लेकर आए, यानी कि स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक लाने वाला पूरे देश में पहला राज्य कौन सा है, तो वो है राजस्थान। तो बहुत सारे प्रश्न बनते हैं, तो आप भी इन कैंप्स का फायदा उठा सकते हैं। अगर आप पर्टिकुलर किसी भी योजना का लाभ उठाना चाहते हैं और आपको नहीं पता है तो आप यहाँ पे चौबीस अप्रैल से कैंप लगा दिए जाएंगे और आप अपने दोस्तों को, जो भी आसपास के लोग हैं जिनको नहीं पता है और जो ज़रूरतमंद है, उन्हें आप इन्फॉर्म कर दीजिएगा। अब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं। शीनू झावर, इनको हम लोगों ने थोड़े दिन पहले ही डिस्कस किया है। टी आई ई राजस्थान, ये एक आपका एंटरप्रेन्योर संगठन है, उसकी क्या बनी है, महिला अध्यक्ष बनी है। जयपुर में विश्व का तीसरा और भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम बनाया जाएगा। अब ये तो हुई बात, आपको बताना है कि किसके नाम पे रखा जाएगा। यहाँ पे वेदांता ग्रुप और Hindustan zinc limited, sorry Hindustan zinc limited जो है वो वेदांता ग्रुप की ही है और राजस्थान सरकार इनके द्वारा मिलकर यहाँ पर क्या बनाया जाएगा, यहाँ पर एक स्टेडियम बनाया जाएगा। ठीक है, थैंक यू सो मच. उसके अलावा राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने उन्नीस नए जिले बनाए हैं। अब टोटल हमारे यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट कितने हो गए हैं, फिफ्टी, और तीन नए संभाग बनाए गए हैं। ठीक है, तो ये भी आपको अच्छे से ध्यान रखना है। भारत और मिस्र के बीच में जो पहला एक्सरसाइज हुई थी कौन सी, साइक्लोन वन, किसके बीच में होता है, भारत और मिस्र के बीच में कौन सा है, साइक्लोन फर्स्ट। कहाँ पे हुआ है, ये जैसलमेर में हुआ है। कहाँ पे हुआ है, जैसलमेर में हुआ है। ये कुछ यहाँ से इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बनते हैं। उसके साथ ही अंधता नियंत्रण पॉलिसी लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है, तो वो भी है राजस्थान। ठीक है, राज्य स्वास्थ्य अधिकार विधेयक पारित करने वाला देश का पहला राज्य राजस्थान। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं। अब देखो, ये तो आपके नॉर्मल सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है और साथ ही आप अगर राजस्थान की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपसे ना एग्जाम में वो प्रश्न ज़रूर पूछे जाते हैं कि सरकार ने कौन-कौन सी योजनाएं लेकर आ रही है लोगों के वेलफेयर के लिए, और इससे ये पता चलता है कि आपको उसके बारे में कितना ज्ञान है। तो इस तरीके से योजनाओं से रिलेटेड प्रश्न अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट देखो, विश्व शतरंज आर्मगेडन एशिया और ओशिनिशिया ओशिनिया इवेंट किसने, ये जो खिताब है वो किसने जीता है? D Gukesh, Vinesh N R, Kaustav Chatterjee या आदित्य मित्तल। ये एक शतरंज का खिताब है, ये शतरंज का एक टूर्नामेंट हुआ था। आर्मगेडन एशिया और ओशिनिया इवेंट, ये दोनों ही जीतने वाला कौन है? डी गुकेश। ध्यान रखिएगा ये सबसे छोटी उम्र का है, लगभग 16 वर्ष का ये लड़का है जिसने ये खिताब जीता है, ठीक है। इसके बारे में हम कुछ बातें जान लेते हैं। ये है डी गुकेश, ठीक है। चलिए, भारतीय grand master D Gukesh final में उज्बेकिस्तान के विश्व रैपिड चैंपियन किसको हराया है? नोदिर बेक। नोदिर बेक को हराया है और ये विजेता बन गए हैं। ये 16 वर्ष के हैं जिन्होंने विश्व चैंपियन कार्लसन को भी हराया था और ऐसा करने वाले ये सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। अभी तक जो ग्रैंड मास्टर या जो विश्व चैंपियनशिप थी या विश्व चैंपियन कौन कहलाते थे? कार्लसन। इन्होंने इनको भी हराकर ये सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, ठीक है। एशियाई शतरंज महासंघ ने डी गुकेश को वर्ष का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना है, मतलब कि best best player of the year किसने चुना है? एशियाई शतरंज महासंघ ने। काफी इंपॉर्टेंट है, प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि एशियाई शतरंज महासंघ ने किसे वर्ष का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना है, तो आंसर होगा डी गुकेश, ठीक है। किसने ये प्रतियोगिता जीती है तो भी आपका आंसर होगा डी गुकेश, या फिर जो विश्व चैंपियनशिप कार्लसन है उनको हराने वाले कौन है, तो ये भी ध्यान रखिएगा सबसे युवा ग्रैंड मास्टर कौन बन गए हैं? डी गुकेश। तो इस तरीके से यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में जरूर बनेंगे। चलिए, उसके अलावा विघ्नेश एनआर भारत के 80वें ग्रैंड मास्टर बन गए हैं और दुनिया के सबसे उम्र दराज यानी कि सबसे ज्यादा उम्र वाले जो हमारे ग्रैंड मास्टर थे यूरी एवरबक, इनका निधन हो गया है और इनका संबंध किससे है? रशिया से इनका संबंध था। डन। चलिए नेक्स्ट देखिए, आज के बूस्टर डोज जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, शेयर कर दो, ऐसे गाड़ी नहीं चलेगी, जल्दी से शेयर करें। भारत में प्रथम अगर हम बात करते हैं 2022-23 के दौरान, ये कुछ बूस्टर डोज है जो आपके एग्जाम के लिए आपको काम आएगी। जैसे कि भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति संथाल जाति से इनका संबंध है और ये है द्रौपदी मुर्मू जी, ठीक है। भारत की पहली बालिका पंचायत का गठन कहाँ पे किया गया है? गुजरात में। जैव विविधता रजिस्टर पाने वाला पहला मेट्रो स्टेशन कौन सा है? कोलकाता। अगर देश का पहला ग्रीनफील्ड अनाज आधारित एथेनॉल संयंत्र पूछा जाएगा तो कहाँ पे एस्टैब्लिश किया गया है? पूर्णिया में, ठीक है। उसके अलावा वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम लगाने वाला पहला शहर कौन सा है?
आगरा है। कैसा? वैक्यूम आधारित। पुस्तकालय वाला, आपको बताना है कि हर गांव में पुस्तकालय वाला देश, देश का कौन सा जिला बन गया है पहला जिला? तो ये है जामताड़ा और ये कहाँ पे है? झारखंड में है। भारत का पहला अमृत सरोवर, हमने इसको चेक देखा भी था, यानी कि हमने इसको कवर किया था पहले, ये आपका 2022 से इसका है। ये वो चीजें हैं जो सबसे पहले की गई हैं, ठीक है, और ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रामपुर उत्तर प्रदेश में, और जंगली जानवर को कानूनी अधिकार देने वाला पहला देश कौन बन गया है? इक्वाडोर बन गया है। तो ये सारे ही इंपॉर्टेंट चीज़ें, इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपके 2022 और 23 से हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट देखिएगा। चलिए फटाफट से लाइक और शेयर कर दीजिए। नेक्स्ट देखिएगा, मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? 13 अप्रैल, 14, 11 या फिर 12 अप्रैल? ये काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कौन सा मानव अंतरिक्ष उड़ान का अंतर्राष्ट्रीय दिवस? ये इस वजह से इंपॉर्टेंट है, ये मनाया जाता है 12 अप्रैल को। ये इस वजह से मनाया गया क्योंकि यहाँ पे इस दिन क्या हुआ था, इसी दिन 12 अप्रैल 1961 को सोवियत नागरिक यूवी गागरिन के द्वारा, सॉरी यूरी गागरिन जो है वो पहली बार इन्होंने अंतरिक्ष उड़ान भरी थी और पृथ्वी की परिक्रमा करी थी। इसी वजह से ये जो दिन है वो मानव अंतरिक्ष उड़ान दिन के रूप में मनाया जाता है। उन्होंने 1961 में वोस्तोक फर्स्ट ये अंतरिक्ष उड़ान का संचालन किया और वोस्तोक 3 के अंतरिक्ष यान में 108 मिनट में पृथ्वी की परिक्रमा की थी, ठीक है। इसी वजह से इन्होंने एक इतिहास रचा और आज हम ये दिन मनाते हैं। क्लियर? चलिए, ये है यूरी गागरिन। यूजीसी यूएनजीए ने इस दिवस को मनाने की घोषणा 2011 में की थी, तब से ये दिवस मनाया जा रहा है। अगर हम बात करें कि हमने अंतरिक्ष के क्षेत्र में कौन-कौन सी उपलब्धियां हासिल की हैं, तो आप लोगों को बहुत अच्छे से ध्यान रखना है कि जो पहला हमारा जो सैटेलाइट था वो कौन सा था? स्पुतनिक था, जो रशिया का सैटेलाइट था, ठीक है। उसके अलावा अगर बात करेंगे 1957 में इसे लॉन्च कर दिया गया था, जबकि देखो हमारे यहाँ पे इसरो की स्थापना कब हुई थी? 1969 में। देख रहे हो क्या, लगभग 12 साल के बाद। 1963 में वेलेंटीना टेरेश्कोवा जो है ये अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला बनी थी। क्लियर? और नील आर्मस्ट्रॉन्ग का तो आप जानते हैं, चंद्रमा पर पैर रखने वाले पहले व्यक्ति कब रखा था? 1969 में, यानी कि जब हम यहाँ पे इसरो की स्थापना कर रहे थे। क्लियर? तो ये सारी बातें बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा। बट आज की डेट में हम लोग पूरा टक्कर दे रहे हैं बाकी जो डेवलप्ड नेशन है उनको, क्योंकि हमने कितना लेट शुरू किया है, बट आज हमने बहुत सारी टेक्नोलॉजी डेवलप कर ली है। इवन उनके जितनी ही टेक्नोलॉजी अब हमारे पास भी है या उससे भी कहीं बेहतर। ठीक है, भारतीय संविधान के डोगरी संस्करण के पहले एडिशन को किसने लॉन्च किया?
तो यहाँ पे बताना है डोगरी क्या है, एक भाषा है। हमारे संविधान में जो 22 भाषाएं हैं उनके अंदर डोगरी भी एक भाषा है। तो अभी तक क्या था कि भारत का जो संविधान है, जैसे कि हिंदी है, इंग्लिश है और भी कुछ भाषाओं में है, बट पहली बार डोगरी भाषा में भी भारत का संविधान लिखा गया और उसका जो फर्स्ट एडिशन है उसको किसने लॉन्च किया था? तो ध्यान रखिएगा कानून मंत्री कौन है, किरण रिजिजू। इन इनके द्वारा इसके फर्स्ट एडिशन को लॉन्च किया गया। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये भी ध्यान रखिएगा कि हमारे संविधान में जो भाषाएं हैं उनको कहाँ पे रखा गया है, एट्थ शेड्यूल में। और कितनी भाषाएं हैं, 22 भाषाएं हैं। कितनी हैं, 22 लैंग्वेज हैं। कोई भी ऐसी चीज, अब देखो हमारे पास ऐसे तो बहुत सारे पार्ट भी हैं, तो हमने शेड्यूल्स क्यों बनाए? तो शेड्यूल्स में हमने वो चीज़ें डाली हैं जो हमने पूरे संविधान में कहीं और आपको देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो इसी वजह से एट्थ शेड्यूल में 22 भाषाएं हैं, जिसके अंदर एक भाषा डोंगरी भी है और ये बोली कहाँ जाती है, क्या इसका महत्व है, ये सारी बातें हम लोग जान लेते हैं, ठीक है। देखिए, केंद्रीय कानून और न्याय संसदीय मामलों के मंत्री किरण रिजिजू ने जम्मू विश्वविद्यालय में भारतीय संविधान के डोंगरी का पहला संस्करण जारी किया। अभी तक हाल ही में जो मूल रूप से संविधान हिंदी और इंग्लिश में ही था और भी धीरे धीरे बहुत सारी भाषाओं में उसको एक्सप्लेन किया गया है, परंतु पहली बार ऐसा हुआ है। हालांकि काफ़ी समय से विवाद उठता आ रहा था कि इसमें जो संविधान है उसको लाया जाए, परंतु ऐसा कुछ हुआ नहीं, ठीक है। और ये जो भाषा है ये आपकी 22 भाषाओं में सम्मिलित है। इसके बारे में बात करेंगे तो ये मुख्य रूप से कहाँ बोली जाती है, उत्तरी भारतीय राज्य, जैसे कि जम्मू एंड कश्मीर है, साथ ही में कुछ हिमाचल प्रदेश है, पंजाब है, दिल्ली है, कुछ कुछ एरिया में बोली जाती है। ज़्यादा ध्यान रखिएगा कि जम्मू एंड कश्मीर में बोली जाती है। क्लियर? चलिए, good morning, good morning, good morning. जल्दी से शेयर कर दीजिए, ये सेशंस बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इसमें हम राजस्थान का भी करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। चलिए, ये सारी बातें इंपॉर्टेंट है। कौन सा शेड्यूल है या कौन से शेड्यूल में भाषाओं को ऐड किया गया है, डोंगरी भाषा कहाँ पे बोली जाती है। अब यहाँ से देखिए, कई बार क्या होता है कि ना आपको ये दे दिया जाएगा कि कौन से मंत्री ने, तो केंद्रीय कानून और न्याय संसदीय मामलों के मंत्री ने या केंद्रीय कानून और न्याय मंत्री ने, ठीक है, इनका नाम देकर पूछ लिया जाएगा। मतलब प्रश्न कैसे भी पूछा जा सकता है, आपको सारी चीजों को अच्छे से कवर करते हुए चलना है। डन? बताइए क्या इतनी बातें क्लियर हैं? चलिए नेक्स्ट देखिएगा, आईपीएल में आप लोगों का फेवरेट होगा ये तो, है ना। आईपीएल में सबसे तेज 6000 रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा डेविड वार्नर, ठीक है। डेविड वार्नर जो है ये आईपीएल में सबसे तेज 6000 रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। किस किस का फेवरेट है?
वेरी गुड, वाह वाह वाह, आंसर भी दे रहे हैं। चलिए तो हम इनके बारे में कुछ बातें जान लेते हैं। ये है डेविड वार्नर। चलिए, दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान डेविड वार्नर ने इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि आईपीएल के अंदर 6000 रन बनाने वाले सबसे तेज बल्लेबाज बन गए हैं। और ये उपलब्धि उन्होंने कब हा-, कैसे हासिल की है? एक सौ पैंसठ पारियों में, ठीक है, एक सौ पैंसठ पारियों में इन्होंने ये उपलब्धि अपनी हासिल करी है। उसके अलावा अगर हम बात करें, जबकि विराट कोहली को ये जो उपलब्धि है एक सौ, एक सौ अट्ठासी में और शिखर धवन ने एक सौ निन्यानवे पारियों में ये उपलब्धि हासिल करी है। तो इसी वजह से जो आपके डेविड वार्नर हैं वो सबसे तेज बल्लेबाज बन गए हैं, क्योंकि इनका उनके साथ अभी कोई फिलहाल मुकाबला नहीं है। चलिए, तो ध्यान रखिएगा कि जो आईपीएल 2015, 17 और जो 19 में हुआ था उसमें डेविड वार्नर को ऑरेंज कैप मिली थी। और ये कब मिलती है? तो ये उस समय मिलती है कि जब आपने बल्लेबाजी में बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है, ठीक है। चलिए आगे है जलाबाला वैद्य। ये वे-, अ, ये पर्टिकुलर एक महिला है जिनका हाल ही में निधन हो गया था। आपको बताना है कि ये महिला कौन है। आ, बहुत सारे ऐसे हम लोग ना शख्स को देखते हैं जिनका निधन हो गया है, आ, क्योंकि हम उनको इस वजह से उनकी बात करते हैं क्योंकि वो बहुत इंपॉर्टेंट है या उनका समाज में बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है, या फिर वो बहुत फेमस इकोनॉमिस्ट होंगी, लेखिका होंगी या एक्ट्रेसेस होती हैं, इसी वजह से हम उनको पढ़ते हैं। तो ये जो जलाबाला वैद्य है ये एक महिला है और ध्यान रखिएगा ये है थिएटर एक्ट्रेस। क्या थी? थिएटर एक्ट्रेस थी, यानी कि रंगमंच अभिनेत्री। कई लोग थिएटर करते हैं ना, जैसे कई लोग मूवीज में, आ, फिल्म, जैसे कि मूवीज में या सीरियल्स में आते हैं, ऐसे ही कुछ लोग ना थिएटर भी करते हैं। तो आपने कहीं देखा भी होगा। तो ये उनकी, आ, ये अभिनेत्री थी, ये है आपकी जला बाला वैद्य, ठीक है। चलिए, तो ध्यान रखिएगा कि इनको संगीत नाटक अकादमी का टैगोर पुरस्कार, दिल्ली नाट्य संघ पुरस्कार और आंध्र प्रदेश नाट्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। एक के साथ तो ध्यान रखिएगा कि ये आपकी जो थिएटर एक्ट्रेस तो थी ही, साथ में ये ना अक्षरा रंगमंच की सह संस्थापक भी थी, तो इसी वजह से थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, अच्छे से ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट देखिएगा, बिल्कुल, अरे 3000 वालों को नहीं याद रखेंगे, ठीक है। अब सबसे तेज तो इन्होंने बनाया ना सबसे ज्यादा, तो इसी वजह से इनको याद रखेंगे हम लोग, बाकी आप याद कर लो। एमीन झापरोवा किस देश की उप विदेश मंत्री हैं जो 4 दिन की यात्रा पे भारत में आई हुई हैं? इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर कोई भी देश के कोई भी, अ, विदेश मंत्री है, राष्ट्रपति है, प्रधानमंत्री है, वो जब किसी देश में आते हैं या हमारे देश में आते हैं या हमारे जो मिनिस्टर्स हैं किसी अन्य, किसी अनदर कंट्री में जाते हैं, तो उससे क्या होता है कि ना दोनों देशों के जो तालमेल है वो काफ़ी अच्छे हो जाते हैं, ठीक है, उनके रिलेशंस अच्छे हो जाते हैं, बहुत सारी, अ, संधियाँ, ट्रीटीज़ की जाती हैं, बहुत सारे समझौते किए जाते हैं, तो ये काफ़ी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं।
आपको बताना है कि एमीन झापरोवा ये यूक्रेन की क्या है, उप विदेश मंत्री हैं। किसकी उप विदेश मंत्री हैं? यूक्रेन की। यहाँ से ना प्रश्न पूछा जा सकता है, जैसे कि हम लोगों ने पहले भी बात करी थी, क्योंकि जो ये युद्ध चल रहा है रशिया और यूक्रेन का, तो इनसे संबंधित जो भी चीज़ें हैपनिंग या कुछ भी घटित होगा तो उनसे आपके एग्जाम में प्रश्न बनेगा। यानी कि आपको इंटरनेशनली आपको कितनी समझ है, आपको कितना ज्ञान है, ये ज़रूर देखा जाएगा। ठीक है, चलिए इनके बारे में हम कुछ बातें जान लेते हैं। ये है एमीन। चलिए आगे बात करते हैं। यूक्रेन के उप विदेश मंत्री एमीन झापरोवा 9 अप्रैल से लेके 12 अप्रैल तक हमारे यहाँ पे विदेशी दौरे पर थी और उसके अलावा भारत की आधिकारिक यात्रा पर रहेंगी। दोनों पक्षों के द्विपक्षीय संबंधों पर चर्चा करने, यूक्रेन की मौजूदा स्थिति और आपसी हित के वैश्विक मुद्दों पर विचार करने का आदान प्रदान करने की उम्मीद है। तो ये सारी बातें आप अच्छे से ध्यान रख लीजिएगा। ठीक है, आगे हम लोग बढ़े। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। उसके साथ साथ ना ये चीज और ध्यान रखिएगा कि ये विदेश और संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी से मिलेंगी और उपराष्ट्रीय सलाहकार विक्रम मिश्री से भी मुलाकात करेंगी, जो विक्रम मिश्री थे। अगर आपसे पूछा जाए कि हमारे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है, ये तो क्या है, उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार। अगर आपसे पूछा जाए कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है, बहुत बहुत फेमस पर्सन, तो आप लोग क्या नाम बताओगे, बताइए। हम्म, बिल्कुल सिब्बल नहीं है, सिब्बल थोड़े ना है, हाँ अजीत डोभाल। ठीक है, अजीत डोभाल जी। क्लियर? चलो आगे बढ़े। नेक्स्ट देखिए, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल शौर्य दिवस कब मनाया जाता है? 8 अप्रैल, 7 अप्रैल, 10 या 9, ये कब मनाया गया है ये आपको बताना है। ये प्रश्न थोड़ा सा हमने 2 दिन पुराना लिया है क्योंकि इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है। और क्यों मनाया जाता है, कोई भी दिवस क्यों मनाया जा रहा है, उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, अगर कोई उसकी थीम है तो वो क्या है, ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से याद होनी चाहिए। 9 अप्रैल को हमने क्या मनाया है, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल शौर्य दिवस, यानी कि सीआरपीएफ का ब्रेवरी डे मनाया है। अब ये क्यों मनाया जाता है, तो इसके पीछे ना छोटी सी स्टोरी है, और वो स्टोरी क्या है, गुजरात के कच्छ में स्थित पोस्ट में क्या था, इन्होंने पाकिस्तानी सेना को हराया था। कब? 1965 में हराया था, और इन्होंने काफी सारे लगभग 34 पाकिस्तानी सैनिकों को यहाँ पे मार गिराया था और 4 को जिंदा पकड़ लिया था। तो ये जो इन्होंने ब्रेवरी का काम किया था, इसी उपलक्ष्य में 9 अप्रैल को ब्रेवरी डे मनाया जाता है सीआरपीएफ के द्वारा। तो हम थोड़ा सा इसके बारे में भी जान लेते हैं। ये भारत का सबसे बड़ा केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल है और ध्यान रखिएगा भारत सरकार के गृह मंत्रालय के अधिकार में काम करता है। किसमें? होम मिनिस्ट्री के तहत ये काम करेगा। मुख्यालय है नई दिल्ली, गठन हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस में और महानिदेशक कौन है? सुजॉय लाल थाउसेन। ठीक है, तो इतनी बातें ध्यान रखिएगा।
सीआरपीएफ के बारे में। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये आपका आर्म फोर्स है, इसी वजह से हम इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। चलिए अभी हम लोग डिस्कस करेंगे आपका राजस्थान का करंट अफेयर, जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले जितने भी एग्जाम्स हैं उन सभी के लिए बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। चलिए देखिएगा, राजस्थान के पहले डिजिटल स्कूल की शुरुआत किस जिले से हुई है? बीकानेर, हनुमानगढ़, जयपुर या झुंझुनू। यहाँ पे ध्यान रखिएगा, डिजिटल स्कूल के अंदर जैसे कि आप लोग देख रहे हैं कि डिजिटल बहुत ज़्यादा किया जा रहा है, तो उस बेसिस पे जैसे कि यहाँ पे हो सकता है आ, कि कंप्यूटर्स के लिए या ई लाइब्रेरी ओपन कर दी जाए, तो बहुत सारी चीज़ें पहले टीचर्स को यहाँ पे ट्रेनिंग दी जाएगी ताकि फिर टीचर्स अच्छे से बच्चों को गाइड कर पाए। जैसे होता है ना कि टैबलेट्स के ज़रिए अच्छे से सिखाना एनिमेशन के थ्रू, तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे एक स्कूल का निर्माण किया जाएगा या स्कूल की शुरुआत की जाएगी, और ये शुरुआत की जाएगी जयपुर से, ठीक है। चलिए तो ये सारी बातें आप देख लीजिएगा कि रोबोटिक्स के द्वारा टैबलेट पे science, technology, engineering, mathematics programme की ट्रेनिंग दी जाएगी। तो इसके जरिए क्या होगा कि पहले टीचर्स को दी जाएगी फिर बाद में बच्चों को, ताकि बच्चे भी जो है ना, क्योंकि आने वाला जो समय है वो टेक्नोलॉजी का है, तो अगर हम अभी से बच्चों को रेडी करेंगे तो जाके आगे वो इस प्रकार की समझ रख पाएंगे, ठीक है। चलिए देखिएगा, केंद्र सरकार के द्वारा 100 साल पुराने बांधों का सेफ्टी ऑडिट शुरू किया गया है। इसमें राज्य के कितने या राजस्थान के कितने डैम शामिल हैं? अभी हाल ही में ना, जैसे कि अभी कुछ समय में क्या हो जाएगा, बारिश का मौसम आ जाएगा, तो अभी भी हमारे पास हमारे पूरे देश के अंदर बहुत सारे डैम ऐसे हैं जो 100 साल से पुराने हैं। अब देखो 100 साल से ज़्यादा पुराने हैं तो कहीं ना कहीं खतरा रहता है कि वो जर्जर हो गए हैं और अगर बहुत ज़्यादा बारिश होगी तो कहीं ना कहीं कोई आपदा हो सकती है। तो इसके लिए क्या किया गया है कि 100 साल पुराने जितने भी बांध हैं और जिनकी हालत बहुत खस्ता है, तो उनके लिए ना एक सेफ्टी ऑडिट शुरू किया गया है। यानी कि जिन बांधों की हालत बहुत ज़्यादा जर्जर हो गई है, जो बहुत पुराने हो गए हैं, लगता है कि नुकसान हो सकता है, कोई आपदा हो सकती है, तो उसको इसके अंदर शामिल किया है। और इसमें राजस्थान के 4 डैम्स को शामिल किया गया है, ठीक है। चलिए देखिए, देख लेते हैं कौन कौन से हैं। स्वरूप सागर है, उदय सागर है, राजसमंद है और आपका जयसमंद बांध। ये चारों बांधों को यहाँ पे शामिल किया गया है। इसका जो जीर्णोद्धार करवाया जाएगा वो वर्ल्ड बैंक के द्वारा करवाया जाएगा। ये सारी बातें ना बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हाँ, विद्या मंदिर स्कूल अंबावाड़ी से उसकी शुरुआत की गई है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, मरुधरा में अभी सारी बातें वही लिखी गई हैं, जैसे कि आपका स्वरूप सागर है, जयसमंद है, उदय सागर है, तो ये सारे कहाँ पे हैं? उदयपुर में। और राजसमंद आपका बांध जो है वो राजसमंद में है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखिएगा, अभी हाल ही में ना कल की डेट में जो हमारे बीडी कल्ला है, जो कला साहित्य के मंत्री हैं, इनके द्वारा ना एक पुस्तक का विमोचन किया गया है, ध्यान रखिएगा, जिसका नाम है आपनी धरोहर आपनो गौरव, ठीक है।
आपनी धरोहर आपनो गौरव एक पुस्तक का विमोचन किया गया है, किसके द्वारा? कला साहित्य और संस्कृति मंत्री। अब देखो प्रश्न कैसे पूछा जा सकता है कि आ, कला साहित्य और संस्कृति मंत्री के द्वारा कौन सी पुस्तक का विमोचन किया गया, तो आपनो धरोहर आपनो गौरव। अब इसके अंदर है क्या, अभी हमारे राजस्थान में ना हाल फिलहाल में बहुत ज़्यादा पेनोरमाओं का निर्माण किया जा रहा है, यानी कि कुछ हमारे ऐसे जो वीर हुए हैं उनके पेनोरमा बनाए जा रहे हैं। तो हमारे यहाँ पे जो भी कल्चर से रिलेटेड जो भी गतिविधियाँ हो रही हैं या संस्कृति को किस प्रकार से बचाया जा रहा है, उन सभी से रिलेटेड जो बातें हैं वो आपको इस पुस्तक में देखने को मिलेंगी। ठीक है, कि हमारे यहाँ पे जो भी राणा या जो भी वीर हुए थे उनका व्यक्तित्व कैसा था, उन्होंने किस प्रकार से काम किया, वो सारी चीज़ें आपको मिलेंगी इस पुस्तक में। किसने विमोचन किया है, तो ध्यान रखिएगा बीडी कल्ला जी ने। ठीक है, कौन है, तो ये आपके कला साहित्य और संस्कृति मंत्री हैं। इंपॉर्टेंट है, प्रश्न यहाँ से बनेगा। डन। चलिए आगे देखिएगा, राज्य वन विभाग के द्वारा किस गांव को लेजर फ्लोरिकन के लिए नया संरक्षण रिजर्व अधिसूचित किया गया है? तो अगर हम यहाँ पे बात करें ना, तो अभी फिलहाल इसके बनने से पहले राजस्थान में 22 ऐसे संरक्षण या आपके कंजर्वेशन रिजर्व थे, और जब से हमने इसको बनाया है या इसके लिए अनाउंस किया है, तो अब टोटल कितने हो गए हैं, 23 हो गए हैं। कितने हो गए हैं, 23। और इसमें अभी कौन सा ऐड किया है, तो अरवर गांव अजमेर। कौन सा है, अरवर गांव अजमेर, जिसे फ्लोरिकन लेजर फ्लोरिकन के लिए एक नया संरक्षण रिजर्व अधिसूचित किया गया है। तो प्रश्न कैसे भी पूछा जा सकता है कि 23वां रिजर्व या कंजर्वेशन रिजर्व कौन सा बना है, तो ध्यान रखिएगा कौन सा है आपका अरवर गांव जो अजमेर में है। क्या इतनी बातें क्लियर हो रही हैं? ओके, चलिए हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो ये आपकी जो पर्टिकुलर सूची है इसको आप थोड़ा ध्यान रख लीजिएगा। अगर आपके पास कहीं पे नहीं है मेंशन तो आप यहाँ से इसको देख सकते हैं। और तेईसवां कौन सा बना है, अरवर गांव अजमेर। डन, ठीक है, चले आगे देखिएगा। आगे है आपका नेक्स्ट में, हाल ही में बीएसएनएल और बीएसएफ के संयुक्त तत्वाधान में ऑप्टिकल फाइबर ओएलटी इसका शुभारंभ किया गया है। अब यहाँ से ना एक चीज ध्यान रखिएगा, ये जो आपका बीएसएनएल और बीएसएफ, अब बीएसएफ क्या होते हैं कि बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस, यानी कि जो बॉर्डर पे जो सिक्योरिटी फोर्सेस होती हैं उसे ही आप बीएसएफ कहते हैं। तो हमने अभी ना बीएसएनएल के साथ मिलकर एक क्या शुरू किया है, तो ये हमने शुरू किया है ओएलटी।
यानी कि ऑप्टिकल लाइन टर्मिनल को स्टार्ट किया है। इसकी वजह से होगा क्या कि जो हमारे सीमावर्ती क्षेत्र हैं वहां पे इंटरनेट की सुविधा काफ़ी अच्छी हो जाएगी। आप लोग जानते हैं कि इंटरनेट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, खाना मिले चाहे नहीं मिले पर हमें इंटरनेट तो चाहिए, इंटरनेट और फ़ोन, ठीक है, ये आजकल हमारी बेसिक आवश्यकता है, बेसिक नीड है। पहले हमारी बेसिक आवश्यकताएं क्या होती थी? रोटी, कपड़ा और मकान। अब हमारी बेसिक आवश्यकताएं जो है वो थोड़ी सी अलग हो गई हैं, ठीक है। अब इसके अंदर आप मोबाइल को ऐड कर दीजिए और उसके साथ प्लस इंटरनेट। तो क्योंकि ज़माना ही ऐसा है और हमें इसके साथ चलना भी है, इंसान वही है जो समय के साथ बदलता रहे। आपके सामने कैसी चीज़ें आ रही हैं, कैसी चुनौतियां हैं, अगर आपने अपने आप को उसके अकॉर्डिंग नहीं बदला तो बहुत पछताना पड़ जाता है। आपने देखा भी होगा कि आजकल जो हमारे पेरेंट्स हैं वो भी समय के साथ चेंज हो रहे हैं, ठीक है, और बदलाव बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। परिवर्तन ही संसार का नियम है, इसी वजह से हमेशा परिवर्तनशील होना चाहिए। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपके जो पहले एग्ज़ाम आते थे उनका पैटर्न बहुत इजी था, पहले पैटर्न अलग होता था, अब जो पैटर्न है वो चेंज हो गया है, आपका सिलेबस बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया है। तो ये सब चीज़ें क्यों? क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, बच्चे बहुत ज़्यादा हैं, तो कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा ना। तो अगर आपने उसको अपने अकॉर्डिंग बदला नहीं, अच्छे से तैयारी की नहीं, तो कुछ नहीं होगा। इसी वजह से ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो कहाँ से कहाँ चले गए। तो ध्यान रखिएगा, ऑप्टिकल लाइन टर्मिनल की शुरुआत की गई है किसके द्वारा? बीएसएनएल और बीएसएफ ने मिलके करी है। कहाँ पे? रामगढ़ जैसलमेर। तो ये हमारा ना सीमावर्ती क्षेत्र है, हम चाहते हैं कि हमारा जो है बाकी के साथ कम्युनिकेशन बहुत अच्छा हो जाए, तो इसी वजह से हमने यहाँ पे इंटरनेट के लिए इसकी शुरुआत करी है ताकि इंटरनेट हमें बहुत अच्छे से मिले, ठीक है। इसके बारे में थोड़ी सी बातें जान लेते हैं क्योंकि हमारे वहाँ पे एक फ्रंटियर है, ठीक है, बटालियन है एक सौ छियासठ नंबर की, और उसके यहाँ पे जो महानिदेशक हैं वो है पुनीत रस्तोगी। इन्हीं के द्वारा ही इसकी शुरुआत की गई है, इसका शुभारंभ किया गया है। अब देखो प्रश्न कैसे भी पूछा जा सकता है कि जो ओएलटी है इसकी शुरुआत किसके द्वारा की गई है या इसका शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है। तो ध्यान रखिएगा जो फ्रंटियर महानिदेशक जो है, आईजी जो है पुनीत रस्तोगी, उनके द्वारा इसकी शुरुआत की गई है। और नाम क्या है इसका, पूरा फुल फॉर्म क्या है, तो ध्यान रखना है ऑप्टिकल लाइन टर्मिनल इसका पूरा नाम है। और ये देश के सीमावर्ती और दुर्गम क्षेत्रों में बीएसएनएल के द्वारा संचार सेवाएं उपलब्ध कराई जाएंगी ताकि कम्युनिकेशन गैप नहीं हो। अगर कोई भी पर्टिकुलर इमरजेंसी आती है तो हैंड टू हैंड वहां पे आ, कोई भी चीज़ मुहैया आसानी से करवाई जा सके। डन। तो ये सारी बातें आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है।
चलिए, राजस्थान के किन जिलों में राज्य के खर्चे से सरकारी कॉलेज खोलने की घोषणा की गई है? इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है क्योंकि केंद्र सरकार के द्वारा पहले घोषणा की गई थी और अभी भी हमारे यहाँ पे लगभग थर्टी ऐसे कॉलेज हैं जो राज्य और केंद्र सरकार के द्वारा यहाँ पे बनाए गए हैं। कुछ राज्य सरकार के मतलब कुछ केंद्र सरकार के द्वारा या पर्टिकुलर दोनों के द्वारा, मतलब कुछ बन रहे हैं, कुछ चल रहे हैं, तो इस प्रकार से यहाँ पर कुछ मेडिकल कॉलेज हैं। परंतु राज्य सरकार ने बोला कि हम खुद के खर्चे पे, यानी कि हम ना एक हज़ार करोड़ रुपए खर्च करेंगे और प्रतापगढ़, जालोर और राजसमंद के अंदर हम यहाँ पर तीन मेडिकल कॉलेज बनाएंगे। तो ये इंपॉर्टेंट बातें हैं, इसी वजह से आपको यहाँ पे याद रखना है। उसके साथ साथ कहा कि जोधपुर में पाँच सौ करोड़ की लागत से मारवाड़ हेल्थ यूनिवर्सिटी की घोषणा भी की गई कि हम इसको भी यहाँ पर बनाएंगे। क्या इतनी बातें क्लियर हो रही हैं? चलिए नेक्स्ट देखिएगा, राज्य सरकार के द्वारा व्यापारियों और उद्यमियों की सहूलियत के लिए कितने टैक्स मित्र नियुक्त किए जाएंगे? यह आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी हो सकती है अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड से हैं, ठीक है। अगर आपने कॉमर्स से अपना बीकॉम यानी कि आपने बीकॉम किया हुआ है या फिर आप पर्टिकुलर आपने सीए किया हुआ है या आप सीएस आपने किया हुआ है, तो ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए भी है, ठीक है। अभी राज्य सरकार, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि टैक्सेस थोड़े बढ़ गए हैं, जीएसटी वगैरह से कैसे उसका आवेदन करना है, कैसे वो टैक्स भरना है, तो हमारे यहाँ पे अभी भी बहुत सारी जो जनता है वो नहीं जानती है कि किस प्रकार से होगा। तो इसीलिए राज्य सरकार ने बोला कोई बात नहीं, अगर आपको समझ में नहीं आता है तो हम यहाँ पे टैक्स मित्र नियुक्त करेंगे जो पर्टिकुलर आपकी हेल्प करेंगे, आपके पास आकर आपको जो भी दिक्कत है आपको सॉल्व करेंगे और आपकी इसमें सहायता करेंगे। कितने टैक्स मित्र नियुक्त किए जाएंगे? नहीं, दो हज़ार, बहुत ज़्यादा है, ठीक है। और इसमें योग्यता क्या रखी गई है? इसके अंदर योग्यता की अगर हम बात करते हैं तो इक्कीस से चालीस वर्ष, अगर आपकी आयु है इक्कीस से चालीस वर्ष तो आप यहाँ पे इसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे। और साथ ही ध्यान रखिएगा कि आपकी यहाँ पे जो ग्रेजुएशन है वो कॉमर्स में होनी चाहिए। किस में होनी चाहिए? कॉमर्स में होनी चाहिए। साथ ही में आपको ये भी ध्यान रखना है कि अगर आपने सी ए, सी एस या आई सी डब्ल्यू ये अगर कुछ किया हुआ है तो आपको पहले प्रायोरिटी दी जाएगी, ठीक है। हालांकि कॉमर्स वाले यहाँ पे इसके लिए एलिजिबल हो जाएंगे और एज जो लिमिटेशन है वो यहाँ पे आप अच्छे से ध्यान रखिएगा। क्लियर? क्या इतनी बातें समझ में आ रही है क्या? यहाँ पे ना एक शुल्क डिसाइड किया गया है। अब जैसे कि काम कैसा होगा, एक तो जीएसटी से रिलेटेड है, वैट के लिए आवेदन करना है, ई बिल है, सब्सिडी आवेदन है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो सरकार की तरफ से ना यहाँ पे एक शुल्क निर्धारित किया गया है पचास रुपये से लेकर चार सौ रुपये तक। आपका कैसा काम रहेगा उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर पे कर दिया पे कर दिया जाएगा। और ये कौन करेगी? सरकार आपको पे कर देगी। क्या इतनी बातें क्लियर हो रही हैं? समझ में आ रहा है?
ओनली Divya Ma'am है जो बिना मेकअप के आती हैं चैनल पे ही, तो आजकल सभी मैम मेकअप दिखाती हैं। <laughs> चलो देखो यहाँ पे, ठीक है, ये सारी बातें क्लियर हो रही हैं आपको, पढ़ाई पे ध्यान दो, ठीक है, आ जाओ। चलिए, तो ये ना अब आपके लिए अपॉर्चुनिटी है, तो इसको थोड़ा ध्यान रखिएगा। टैक्स मित्र, अगर आपने कॉमर्स से अगर आपने ग्रेजुएशन की हुई है तो ये जैसे ही इसके लिए पर्टिकुलर जो भी आवेदन होगा, अभी तक ऐसा कुछ बताया नहीं गया है, तो जैसे ही कुछ भी होगा ना तो आप थोड़ा सा अलर्ट मोड में रहिएगा। और वैसे भी अगर कुछ भी इंफॉर्मेशन आती है तो हम तो हैं ही, आपको बता ही देंगे। क्लियर? चलिए, अब यहाँ पे ना पर्टिकुलर वैसे जीएसटी को लेकर है, जीएसटी की फुल फॉर्म बताओगे क्या? GST goods and services tax, goods and services tax इसको बोला जाता है। और ध्यान रखिएगा 1 जुलाई कब से लागू हुआ था? 1 जुलाई 2017 से लागू हो गया था। इसके लिए ना हम लोगों ने 122वां विधेयक पेश किया था और 101वां संविधान संशोधन हुआ था, जिसके जरिए हमने जीएसटी को लागू कर दिया था। किसको लागू किया था? जीएसटी को लागू किया था, ठीक है। जो वित्त मंत्री होती हैं वो पर्टिकुलर इसको पूरा देखने का काम करती हैं। हाँ जी, वेरी गुड, ठीक है। चलो देखो, हाल ही में राज्य के किस खिलाड़ी को वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप के लिए भारतीय टीम में चुना गया है? पहली बार ऐसा हो रहा है। पर्टिकुलर तेरह खिलाड़ियों को चूज किया गया है, जिसमें से राजस्थान के ये एकमात्र खिलाड़ी हैं जो पहली बार वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में जाएंगे, ठीक है। और नाम क्या है? हर्ष चौधरी। कौन है? हर्ष चौधरी हैं, जिनको चुना गया है किसके लिए? वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप के लिए। क्या इतनी बातें क्लियर हो रही हैं? बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा, ये है पर्टिकुलर हर्ष चौधरी जिनको चुना गया है और इनका जो संबंध है वो जयपुर से है। इनका संबंध किससे है? जयपुर से है। भारत की अगर बात करते हैं, टोटल तेरह यहाँ पे जो प्लेयर्स हैं इनको चुना गया है। टोटल तेरह जो प्लेयर्स हैं वो यहाँ पे जाएंगे, जिसमें से राजस्थान के कौन है? तो राजस्थान के ध्यान रखना है, राजस्थान के हैं हर्ष चौधरी। राजस्थान के कौन है? हर्ष चौधरी हैं। ये इंपॉर्टेंट बनेगा, यहाँ से प्रश्न जरूर बनेगा, क्योंकि आपके जो गेम्स है ना, ये गेम्स बहुत इंपॉर्टेंट है। गेम से आपके प्रश्न पूछा जाता है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, कौन है? हर्ष चौधरी है। आपने सेशन को जल्दी से लाइक कर दो। नेक्स्ट देखिएगा, राजस्थान के किस विभाग के द्वारा नवाचार के तहत योजनाओं की जानकारी आवेदन के लिए व्हाट्सएप हेल्पलाइन शुरू की गई है? कल बताया था ना इसके बारे में, और मैंने ये भी बताया था कि पर्टिकुलर डिपार्टमेंट भी पूछा जा सकता है और मंत्री का नाम भी पूछा जा सकता है कि कौन से मंत्री ने ये पोर्टल लॉन्च किया है, व्हाट्सएप चैटबॉट शुरू किया है। बताया था कि नहीं कल? महिला अधिकारिता विभाग, सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग, सहकारिता विभाग और शांति और अहिंसा विभाग। जल्दी से बताओ, मंत्री भी बताना है।
अरे वाह, मंत्री बताओ फटाफट से, मंत्री बताओ। सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग, इन्होंने कहा कि इसके विभाग के द्वारा जितनी भी योजनाएं चलाई जाती है, जैसे कि छात्रवृत्ति योजना है, अनुप्रति योजना है, सब्सिडी, या जो आपके इंटरकास्ट मैरिज से रिलेटेड जो आपको पैसा दिया जाता है, संबल योजना है, अंत्येष्टि योजना है, बहुत सारी स्कीम्स चलाई जाती हैं। आप पर्टिकुलर इस डिपार्टमेंट पे जाओगे ना तो आपको बहुत सारी स्कीम्स मिल जाएंगी। तो ये जो विभाग है ना, इसने क्या किया कि लोगों को जानकारी नहीं होती है, आवेदन नहीं कर पाते हैं, तो आप सिंपल सा जाइए, व्हाट्सएप पे एक हेल्पलाइन शुरू कर दी गई है और इसके मंत्री कौन है? बिल्कुल बिल्कुल टीकाराम जूली, ठीक है, कल ही तो बताया है, अब यहाँ पे पढ़ते ही नहीं हो, क्या करूं। टीकाराम जो जूली है इनके द्वारा ये स्टार्ट किया गया है। और ध्यान रखिएगा कि ना, जैसे कि क्या होता है कि आप लोग इस पर्टिकुलर आवेदन के लिए ई मित्र वाले के पास जाते हो, अब आपको ई मित्रा के पास जाने की भी जरूरत नहीं है, यहीं से आपका आवेदन हो जाएगा बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। ई मित्रा वाले को तो पैसे दोगे ना, अब यहाँ पे आपको पैसे भी नहीं लगेंगे और आपका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, ठीक है, इसको हमने कल कवर किया था। नेक्स्ट देखो, आधुनिक तकनीक के द्वारा अध्ययन कक्ष विकसित करने हेतु राजस्थान में स्मार्ट शाला प्रोग्राम की शुरुआत कितने जिलों में की गई है? अब हम क्या कर रहे हैं, स्मार्ट शाला प्रोग्राम, यानी कि हम क्लासेस को थोड़ा सा मॉडिफाई कर रहे हैं, डिजिटलाइज कर रहे हैं। हम यहाँ पे जैसे कि कंप्यूटर्स को लेकर आना या कुछ टैबलेट्स को लेकर आना, बच्चों को थोड़ा टेक्निकली और अच्छे से डेवलप करना, तो इस तरीके से हमने आठ जिलों को शुरू किया है, सॉरी आठ जिलों को चुना है जिसमें हम स्मार्ट शाला प्रोग्राम लेकर आएंगे, ठीक है। और यहाँ पे आपका राइट आंसर रहेगा आठ डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। इसके अंदर क्या किया जाएगा, इसके अंदर ना एक आपके दो यहाँ पे चीजें काम करेंगी। एक तो है संपर्क फाउंडेशन, ये क्या है, ये एक एनजीओ है। संपर्क फाउंडेशन ये एनजीओ है, ये स्कूल से रिलेटेड ही काम करता है। और राजस्थान स्कूल शिक्षा परिषद, ये केंद्र और राज्य दोनों के द्वारा चलाया जाता है, केंद्र और राज्य दोनों के द्वारा चलाया जाता है, ठीक है, संयुक्त रूप से। ध्यान रखिएगा कि इन दोनों ने मिलकर ही ये जिम्मा उठाया है कि स्मार्ट शाला प्रोग्राम ये शुरू करेंगे, जिसमें पर्टिकुलर एट डिस्ट्रिक्ट को चुना गया है, जिसमें जयपुर है, धौलपुर है, करौली है, बारां है, सिरोही है, बीकानेर है, जैसलमेर है, जोधपुर है। ये आठ डिस्ट्रिक्ट हैं जिनमें स्मार्ट शाला प्रोग्राम शुरू किया जाएगा। क्लियर? बिल्कुल, जैसलमेर, बीकानेर, जोधपुर, जयपुर, सिरोही, बारां, करौली, धौलपुर, वेरी गुड। तो ये सारे आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं इनके अंदर। अब देखो एनजीओ को तो आप जानते हैं ना कि फाउंडेशन मिल यहाँ से आ, इनको फंडिंग हो जाती है, बहुत सारी संस्थाएं हैं जो इनको एज ए फंडिंग करती हैं। इवन हमारी जो इंटरनेशनल संस्थाएं होती हैं वो भी ना, आपने सुना ही होगा कि पर्टिकुलर किसी एनजीओ को सपोर्ट करना, पैसे देना, तो बाहर की जो संस्थाएं होती हैं जैसे वर्ल्ड बैंक है, आईएमएफ वगैरह है, वो भी सपोर्ट करती हैं, ठीक है। तो ये सारी बातें आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखनी है। आज के नॉलेज फैक्ट्री की अगर हम बात करते हैं तो कुछ बातें हैं इंपॉर्टेंट है जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट बनती हैं। जैसे कि हम सोच रहे हैं कि डेली ना हम कुछ ना कुछ ऐसा डिस्कस कर लिया करेंगे ताकि आपका इसके अंदर थोड़ा सा हौसला मिले, ठीक है। चलिए, हरि सिंह सांखला का जो संबंध है वो किस संप्रदाय से था? तो यहाँ पे ना हम पर्टिकुलर जो आपका राजस्थान हिस्ट्री है, आर्ट एंड कल्चर है, उससे जो संबंधित है वो फैक्ट्स यहाँ पे कवर करेंगे, ठीक है। निरंजनी संप्रदाय, मीराबाई का जन्म कहाँ पे हुआ था? कुड़की पाली में हुआ था। गोगा जी का जन्म किस परिवार में हुआ था? खींची चौहान राजवंश में इनका जन्म हुआ था। विरात्रा माता मेला जो है वो किस जिले में लगता है? तो ध्यान रखिएगा बाड़मेर में लगता है। और धोलिया पीर के नाम से कौन से लोक देवता को जाना जाता है? तो ध्यान रखिएगा तेजा जी को जाना जाता है। किसको जाना जाता है? तेजा जी को जाना जाता है। चलिए आगे हम यहाँ पे बात करते हैं कल का रिवीजन। जो भी मैंने आपको क्वेश्चंस करवाए थे, आई होप आप थोड़ा सा पढ़कर आए होंगे। तो कल के हम लोग क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं कि कौन-कौन से कल हमने क्वेश्चंस किए थे, क्योंकि कल का जो करंट अफेयर था वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। विद इन फाइव मिनट के अंदर हम ये सारा रिवीजन कर लेते हैं। देखिए, हाल ही में चुनाव आयोग ने किसी राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया है, इंपॉर्टेंट है। और साथ ही ये भी ध्यान रखिएगा कि किन तीन पार्टी से दर्जा वापस ले लिया। तो ये है आप आम आदमी पार्टी जो है इसको राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया। अभी टोटल आपकी कितनी पार्टीज हैं ध्यान रखिएगा, छह पार्टीज हैं, एनसीआई, सीपीआई और टीएमसी, इनसे राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा वापस ले लिया गया है। ओके, सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए। आज हम थोड़ा सा लेट हो गए थे कुछ टेक्निकल इश्यूज की वजह से। क्लास का समय है सुबह सात बजे का, तो आप सात बजे आ जाया करो जो भी बच्चे लेट आ रहे हैं। और ये सेशन ज़रूर आपके एग्जाम में आपको हेल्प करेंगे और बहुत ज़्यादा करेंगे। चलिए नेक्स्ट देखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे प्रश्न था कि हाल ही में जारी दुनिया के सबसे अच्छे सार्वजनिक यानी कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट वाले शहरों की सूची में कौन से भारतीय शहर को शामिल किया गया है? उन्नीस शहर इसके अंदर शामिल थे और इसके अंदर जो फर्स्ट रैंक पे था वो कौन था? जर्मनी का बर्लिन था। और अगर हम यहाँ पे बात करें भारत का कौन सा शहर शामिल किया गया, तो राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। नहीं, कल की डेट में तो हमने बताया था। अब ऐसे क्या करते हो, बिल्कुल ही पढ़ के नहीं आते हो क्या? यस, प्रिया का बिल्कुल सही है, मुंबई। ठीक है, डी नंबर ऑप्शन सही होगा। मुंबई को यहाँ पे इस सूची में शामिल किया गया है, उन्नीसवें नंबर पे मुंबई ही आता है। ठीक है, नेक्स्ट देखो, किस राज्य में रेयर अर्थ एलिमेंट्स का भंडार प्राप्त हुआ है? कर्नाटक, तमिलनाडु, हरियाणा या आंध्र प्रदेश? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि इससे पहले हमें लिथियम के भंडार प्राप्त हुए थे और रेयर अर्थ एलिमेंट का इस्तेमाल कहाँ पे होता है? आपके सेल फोन्स है, बैटरीज बनाने में, सेरेमिक में, बहुत सारी जगह पर इनका इस्तेमाल होता है। इनको एक्सट्रैक्ट करना बहुत मुश्किल होता है। आपको पृथ्वी पे मिलेंगे तो सही, बट बहुत मुश्किल मिलेंगे और साथ ही में इनकी माइनिंग करना बहुत मुश्किल होता है, इनको अलग करना बहुत मुश्किल है। इसी वजह से हम इनको बोलते हैं रेयर अर्थ एलिमेंट। और ये कहाँ पर मिले हैं? यस, नहीं, आंध्र प्रदेश में। आंसर किसका? सिर्फ प्रिया का सही है, मारो प्यारो Rajasthan, very good Aditya, very good. चलिए, तो आपका डी नंबर ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस कब मनाया गया है? पाँच, ग्यारह, दस या आठ अप्रैल को। आपको बताना है सुरक्षित मातृत्व दिवस ये कस्तूरबा गांधी जी जो हैं, जो किन की पत्नी थी? किन की पत्नी थी कस्तूरबा गांधी?
चलिए, तो राइट आंसर है 11 अप्रैल। बिल्कुल 11 अप्रैल को मनाया जाता है। हमारा उद्देश्य ये है कि जो मातृ मृत्यु तो, आ, मातृ मृत्यु दर जो है, यानी कि प्रेगनेंसी के समय पे गर्भावस्था या प्रसव के दौरान जो महिलाओं की मृत्यु हो जाती है उसको कम करना और उसके बारे में लोगों को अवेयर करना, इसके लिए हम लोग राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस मनाते हैं 11 अप्रैल को। कस्तूरबा गांधी जो है इनकी जयंती पर यह दिवस हम मनाते हैं। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, कोप इंडिया 2023 अभ्यास भारत और किस देश की वायुसेना के बीच में हुआ है। अब यहाँ से एक चीज और ध्यान रख लीजिएगा कि कोप इंडिया ये वायुसेना का अभ्यास होता है जो भारत और अमेरिका के बीच में होता है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी ने राजस्थान की पहली भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाई है, किस रूट पे चलेगी? तो ये काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। राजस्थान को पहली वंदे भारत ट्रेन मिली है, तो यहाँ से प्रश्न जरूर पूछा जाएगा। और ये कहाँ से चलेगी? अजमेर से दिल्ली कैंट तक चलेगी, अजमेर से दिल्ली कैंट तक, जिसमें अजमेर अलवर ये भी शामिल होंगे। हाँ जी, ठीक है, आपका यहाँ पे जो है, यहाँ पे सी नंबर ऑप्शन जो है ये बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है यहाँ पे हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने किस नाम से महिला सुरक्षा के लिए ऐप लॉन्च किया है? तो ये हमने कल देखा था, महिलाओं की सुरक्षा के लिए है कि अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है पर्टिकुलर आप वहां पे जाएंगे तो आप वहां से कॉल भी कर सकते हैं और आपकी जो इमरजेंसी की जानकारी है वो आपकी फैमिली तक चली जाएगी। भरोसा, ठीक है, यानी कि ट्रस्ट, भरोसा या भरो, भरो भरोसा ही है, ठीक है, यानी कि एक तरीके से ट्रस्ट को बिल्ड करना। और ये कहाँ पे, असम में गुवाहाटी में इन्होंने इसको लॉन्च किया था। नेक्स्ट देखिए, हाल ही में किसने टेम्पो उपकरण लॉन्च किया है? काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपके प्रदूषण से रिलेटेड है, ठीक है, किससे रिलेटेड है? पॉल्यूशन से रिलेटेड है, पॉल्यूशन को इंडिकेट करेगा। और ये किसने लॉन्च किया है? नासा ने लॉन्च किया है। किसके साथ? तो ये क्या है, स्पेस एक्स के साथ मिलकर इसने लॉन्च किया है। फाल्कन 9 जो रॉकेट था उसी के जरिए इसको लॉन्च किया गया। डन। चलिए नेक्स्ट देखिएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान सरकार ने महात्मा ज्योतिबा फुले जयंती के किस दिवस पर प्रदेश भर में सार्वजनिक छुट्टी घोषित कर दी है, यानी कि अवकाश घोषित किया है? जल्दी से बताइएगा कि क्या होगा। 28 जनवरी, 5 अगस्त, 7 अप्रैल या 11 अप्रैल। 28 जनवरी को भी अवकाश होता है, भगवान देव नारायण जयंती होती है। कौन सी होती है? देव नारायण जयंती। और इसी जयंती पर भी सार्वजनिक अवकाश रखा गया है। और आपको बताना है कि महात्मा ज्योतिबा फुले, क्योंकि इन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में इनका बहुत बड़ा योगदान है, साथ ही में इनकी जो वाइफ थी सावित्रीबाई फुले, उनका शिक्षा के क्षेत्र में और समाज में जो कुरीतियाँ, व्यापक जो कुरीतियाँ फैली हुई थी उनको दूर करने में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। इसी वजह से इनके दिवस को, इनकी जयंती के दिवस को क्या मनाया गया है, एक सार्वजनिक अवकाश घोषित किया गया है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, इंदिरा रसोई योजना को ग्रामीण क्षेत्र में कब लागू किया जाएगा? तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, अभी तक शहरी क्षेत्र में चल रही थी। 25 रुपए की पर्टिकुलर थाली होती है, आपको कितने देने होते हैं? 8 रुपए ही देने होते हैं। 1 जून 2023 से ये शुरू हो जाएगी शहर, सॉरी ग्रामीण क्षेत्रों में। अभी तक ये सिर्फ शहरी क्षेत्रों में ही चल रही थी।
Very good very good very good. एक जून, कैप्टन विराज, बिल्कुल, मारो प्यारो राजस्थान, प्रिया, आदित्य, वेरी गुड। ठीक है, नेक्स्ट देखो, बाकी लोग फटाफट से आंसर करें। राजस्थान में छठे वित्त आयोग पंचायत अवधि वर्ष से आपका कितना है, 2020-21 से 24-25 है। इसके अध्यक्ष कौन है, तो इसका आपको आंसर बताना है कौन है। फटाफट से ऑप्शन दे दो ना, कौन कौन सा रहेगा। चलिए, कौन है? प्रद्युमन सिंह है। कौन है? प्रद्युमन सिंह है। अभी जो आपके डिस्ट्रिक्ट बनाए गए हैं उन समिति के अध्यक्ष कौन थे? राम लुभाया। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है राजस्थान में हाइड्रोजल टेक्निक से कृषि हेतु जोधपुर विश्वविद्यालय का किस संस्थान के साथ एमओयू साइन हुआ है? यानी कि अब हम क्या करेंगे, जो भूमिगत जल होगा उसी को ही निकालेंगे और पर्टिकुलर उसी जगह पे हम खेती करेंगे, क्योंकि हमारे पास स्तरीय भूस्तरीय जल नहीं है, बारिश होती नहीं है और नदियां नाले हैं नहीं पश्चिमी क्षेत्र में, तो इस वजह से हम लोग हाइड्रोजल टेक्निक का इस्तेमाल करेंगे। कौन सहयोग करेगा? भाभा परमाणु अनुसंधान संस्थान बार्क, जो कहाँ पे है? मुंबई में है। इसके सहयोग से या हमने इसके साथ क्या किया है, एमओयू साइन किया है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा। नेक्स्ट है आपके पास, मुख्यमंत्री ने किस योजना के तहत राज्य में सूक्ष्म सिंचाई व्यवस्था को अधिक सुदृढ़ बनाने के लिए चार करोड़ रुपए के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है? आपने देखा है कि राजस्थान जो सरकार है वो लोगों के लिए बहुत सारे वेलफेयर के काम कर रही है, इवन उसने बहुत सारे बिल्स लेकर आना और ये जनता के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे वाले बिल थे। ठीक है, अब यहाँ पे आपको बताना है कि ये इस प्रस्ताव को मंजूरी दी गई है, तो ये है आपका राजस्थान सूक्ष्म सिंचाई योजना। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, केंद्रीय विद्युत और नवीन नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के द्वारा जारी ऊर्जा राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक में राजस्थान का कौन सा स्थान है? काफी इंपॉर्टेंट है कि हमारे यहाँ पे किस प्रकार से बिजली का प्रोडक्शन हो रहा है, ये लोगों को किस तरीके से पहुंचाई जा रही है, तो इसके लिए ना एक सूचकांक जारी किया जाता है, राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक, और इसमें राज्य जो है आपका राजस्थान, ये प्रथम श्रेणी में रखा गया है। ठीक है, कौन सी श्रेणी में है? पहली श्रेणी में हमने इसको शामिल किया है। नेक्स्ट देखिए, कृषि विश्वविद्यालय जोधपुर के द्वारा किस गांव को स्मार्ट बनाने के लिए गोद में लिया गया है? काफी इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है, जल्दी से बताइएगा और ध्यान रखिएगा, खुडियाला गांव जो कहाँ पे है? जोधपुर में है। इसको स्मार्ट बनाया जाएगा। यहाँ पे पांच हेक्टेयर में पार्क स्थापित, सॉरी तीन हेक्टेयर में पार्क स्थापित किया जाएगा। आ, पिसाई वाली मशीनें यहाँ पे लगाई जाएंगी जो मसाला पीसने का काम करेंगी, महिलाओं को मशीन का वितरण किया जाएगा, एक तरीके से स्वच्छ बनाया जाएगा और जैविक खेती को यहाँ पे जोड़ दिया जाएगा। ऐसा इस वजह से किया जा रहा है कि पर्टिकुलर उस पर्टिकुलर एरिया को काफ़ी अच्छे से डेवलप किया जाए और वहाँ के लोगों को उसी एरिया में रोजगार भी दिया जाए। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है राजस्थान वन विभाग के द्वारा किस बायोलॉजिकल पार्क में चार जिराफ छोड़े जाएंगे? ऐसा ये पहली बार हो रहा है। तो ये है आपका सज्जनगढ़ जैविक उद्यान जो कहाँ पे है? उदयपुर में है। तो अभी हमारे पास कितने हमारे पास जैविक उद्यान है? चार है। माचिया जैविक उद्यान है, सज्जनगढ़ है, अभेड़ा है और नाहरगढ़, ये सबसे नया है। नेक्स्ट देखिए, काजी ने नई बडिंग तकनीक से गूंदे की किस किस्मों को तैयार किया है? गूंदा या लेसुआ? तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, पोषक तत्व इसके अंदर आपको काफी मिलेंगे। और ये जो नई किस्म है उसका नाम है मरुस्मृति। कौन सी किस्म है? मरुस्मृति। पूछा जा सकता है गूंदे की नई किस्म या इनमें से कौन सी गूंदे की किस्म है, तो ध्यान रखिएगा मरुस्मृति। कौन सी है? मरुस्मृति है। Very good very good very good. ठीक है, प्रधानमंत्री के द्वारा जारी प्रबंधन प्रभावशीलता मूल्यांक रिपोर्ट के अनुसार कौन सा टाइगर रिजर्व राज्य में शीर्ष पे है? तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, हमने कल इसको डिस्कस किया था। कौन सा है? रणथंभौर टाइगर रिजर्व। कौन सा है? Ranthambore tiger reserve. डन। चलिए, तो आज की डेट में हम लोगों ने राजस्थान और इंडिया का करंट अफेयर डिस्कस किया। जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ से बन रहे थे उन्हें हमने कवर किया है। साथ ही में ये सेशंस आपके आने वाले हर एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो इसी वजह से आप इनको ज़रूर लगाएं, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। समय होता है सुबह सात बजे। पीडीएफ आपको हमारे Telegram channel prep and crack officials पे मिल जाएगी, तो आप वहां से जाके पीडीएफ ले सकते हैं। और कोई भी डाउट इंक्वायरी है तो पुटअप कर दीजिएगा। क्लास कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। कोई डाउट इंक्वायरी हो तो पूछ सकते हैं। Okay, thank you so much. Please आप अपने जो भी वैल्यूबल कमेंट्स हैं आप अपने कमेंट सेक्शन में डालें। ये चैट बॉक्स है, लाइव चैट है, कमेंट सेक्शन में आप अपने जो भी आपके जो कमेंट्स हैं ज़रूर पुटअप कीजिए, क्योंकि ये जो कमेंट्स हैं वो हमें बहुत मोटिवेट करते हैं ताकि हम डेली आपके लिए बहुत अच्छा कंटेंट लेकर आएँ। ये जो कंटेंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए। यहाँ से जब आप एग्जाम दोगे ना तो डेफिनेटली आपको पता चलेगा कि ये सेशंस कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। ठीक है, तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये क्लासेस जो है ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं। नहीं, ठीक है, तो वैसे जयपुर में ही है कोचिंग। ठीक है, तो मिलते हैं हम लोग कल के सेशन में सुबह सात बजे। रेडी रहिएगा, अपने दोस्तों को अपने दोस्तों को भी लेकर आइएगा। मिलेंगे कल के सेशन में। Take care. Okay, take care, bye bye.